Hi guys, welcome to the current affairs funda. So इस वीडियो में हम December second Week के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। तो जो भी एस्पिरेंट्स हमारे Daily current Affairs नहीं देख पाए हैं वो इस वीडियो के थ्रू December second Week के सभी Current Affairs एक साथ कवर कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो लोग हमारे Daily current Affairs देखते हैं वो यहाँ से रिवाइज जरूर करें। तो मैं हूँ आपके साथ अभिषेक शर्मा। चलिए करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who will head the task force set up to prepare roadmap for imparting technical education in mother tongue? The correct answer is option B. मातृभाषा में तकनीकी शिक्षा प्रदान करने हेतु रोड मैप तैयार करने के लिए गठित टास्क फोर्स, इसके प्रमुख होंगे डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के सेक्रेटरी अमित खारे। और फ्रेंड्स, ये टास्क फोर्स सेटअप की गई है हमारे एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा। और फ्रेंड्स, आपको ये भी बता दूं कि जो रमेश पोखरियाल निशंक हैं ये उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। Bhasan Char often mentioned in news is located in. The correct answer is option B. तो अक्सर समाचारों में उल्लेखित बसनचार ये फ्रेंड्स बंगाल की खाड़ी में स्थित है और ये बांग्लादेश का हिस्सा है। तो ये आजकल इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि जो बांग्लादेश है वो यहाँ पर जो रोहिंग्याज जो आबादी है, जो माइग्रेंट्स हैं रोहिंग्या, उनको फ्रेंड्स कोक्स बाजार जो यहाँ का एरिया है यहाँ से इनको माइग्रेट कर रहा है इस बासनचार आइलैंड पर। तो फ्रेंड्स, अगर हम रोहिंग्यास की बात करें, सबसे पहले आपको ये बता दें कि जो ये भसनचार है इसको चार पिया आइलैंड भी कहते हैं। अब बात करें अगर हम रोहिंग्यास की, तो देखिए जो म्यांमार की जो बहुसंख्यक आबादी है वो बौद्ध है, लेकिन दस ला-, दस लाख से ज़्यादा यहाँ पर रोहिंग्या मुसलमान हैं। इन मुसलमानों के बारे में कहा जाता है कि वे मुख्य रूप से अवैध बांग्लादेशी प्रवासी हैं और सरकार इन्हें नागरिकता देने से इनकार कर रही है। हालांकि ये म्यांमार में पीढ़ियों से रह रहे हैं ऐसा कहा जाता है। और म्यांमार के रखाइन स्टेट में हिंसा जारी रहने के बाद जो रोहिंग्याज हैं ये बांग्लादेश की ओर मूव करने लगे हैं। तो ये काफ़ी टाइम से बांग्लादेश की ओर विस्थापित हो रहे हैं, तो इन्हीं के लिए ये कैंप्स बनाए गए हैं। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि भारत में भी कई सारे रोहिंग्याज, अ, मुस्लिम हैं और भारत जो है उनको शरणार्थी का दर्जा अभी तक नहीं दिया है, उनको अवैध ही मानती है। यहाँ से आप देख सकते हैं इस आइलैंड की location Bhasan Char. Gwalior and Orchha, which have been included in the list of World Heritage City by UNESCO, are situated in which state? The correct answer is option D. Gwalior और ओरछा, जिन्हें यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत शहर की सूची में शामिल किया गया है, ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित हैं।
ओरछा की अगर बात करें तो ये अपने टेम्पल्स और पैलेसेस के लिए फेमस है और बुंदेला किंगडम की एक कैपिटल रह चुकी है। अगर यहाँ पर और इम्पोर्टेंट प्लेसेस की बात करें तो राजमहल, जहांगीर महल, राम राजा टेम्पल, राय प्रवीण महल और लक्ष्मी नारायण मंदिर फेमस हैं। ग्वालियर की बात करें तो फ्रेंड्स ग्वालियर को गुर्जर प्रतिहार राजवंश, तोमर, बघेल, खचवाओ और सिंधियास इन सभी ने रूल किया है। और फ्रेंड्स ग्वालियर में काफ़ी सारे पैलेसेस और टेम्पल्स हैं। साथ ही यहाँ पर सास बहू का मंदिर टेम्पल ये भी लोकेटेड है। Which bank launched I mobile pay? The correct answer is option B. तो आईसीआईसीआई बैंक ने आई मोबाइल पे इसको लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स ये एक पेमेंट ऐप है जिसके थ्रू आप मनी ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं किसी दूसरे के बैंक अकाउंट में, और ये एक डिजिटल वॉलेट की तरह काम करता है। रिचार्ज भी यहाँ से किया जा सकता है। आईसीआईसीआई बैंक से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो हाल ही में आईसीआईसीआई बैंक ने अपना एक रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस नेपाल में ओपन किया है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने कार्डलेस ईएमआई इसको लॉन्च किया है। आईसीआईसीआई बैंक ने एक अपना बैंकिंग स्टैक लॉन्च किया है मिलेनियल कस्टमर्स के लिए जिसका नाम है माइन। और आईसीआईसीआई बैंक ने आई स्टार्टअप 2.0 इसको लॉन्च किया है जो कि स्टार्टअप्स के लिए एक प्रोग्राम है। साथ ही आईसीआईसीआई बैंक ने एक वर्चुअल प्रॉपर्टी एग्जीबिशन लॉन्च किया है जिसका नाम है होम उत्सव। साथ ही इसी बैंक ने इंस्टा फ्लेक्सी कैश इसको लॉन्च किया है। तो ये क्या है फ्रेंड्स, ये जो इसके आईसीआईसीआई बैंक के जो भी सैलरी अकाउंट कस्टमर्स हैं तो उनको ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी देना इसका मकसद है, इंस्टा फ्लेक्सी कैश। तो ये पूरा पेपरलेस मैनर में ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी अपने सैलरी अकाउंट कस्टमर्स को दिया जा सकता है। साथ ही फ्रेंड्स आईसीआईसीआई बैंक ने आई बॉक्स इसको लॉन्च किया है जो कि एक सेल्फ सर्विस डिलीवरी फैसिलिटी है इसके कस्टमर्स के लिए। ये सभी Current Affairs हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में कवर किए हुए हैं, तो यहाँ पर इनको इंक्लूड करने का मकसद आपके रिवीजन पर्पस के लिए है, तो इनको आप खुद से डिटेल में देख सकते हैं। Which of the following launched its skill development initiative Saksham to boost employment opportunities in diverse sectors? The correct answer is option D. तो Hyundai Motor India Foundation ने विभिन्न क्षेत्रों में रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए अपने कौशल विकास पहल सक्षम की शुरुआत की है। G R Udhwani, who passed away recently, was the sitting judge of which high court? The correct answer is option A. G R Udhwani जिनका हाल ही में निधन हो गया है, ये गुजरात हाई कोर्ट के न्यायाधीश थे।
Who won the Rabindranath Tagore Literary Prize 2020 for his book The City and the Sea? The correct answer is option B. अपनी पुस्तक The City and the Sea के लिए राजकमल झा इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार जीता है। अगर राजकमल झा की बात करें तो ये इंडियन एक्सप्रेस के राइटर और चीफ एडिटर हैं। साथ ही फ्रेंड्स इस जो इनका जो ये बुक है इसका जो मेन थीम है वो जो निर्भया जो केस हुआ था, जो सेक्सुअल असॉल्ट केस हुआ था, उस पर ये बेस्ड है। Who is the author of the book Reporting India My 70 Year Journey, uh, My 70 Year Journey as a Journalist? The correct answer is option C. तो Reporting India My 70 Year Journey and My 70 Year Journey as a Journalist, तो इस पुस्तक के लेखक हैं प्रेम प्रकाश जी। और फ्रेंड्स इन प्रेम प्रकाश जी ने इस पुस्तक में कई सारे पहलू बताए हैं, खास करके 1965 का जो भारत और पाकिस्तान के बीच वॉर हुआ उसके बारे में भी यहाँ पर चर्चा की गई है। बताया गया है किस तरह से रशिया ने भारत का साथ दिया और जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे उस वक्त रिचर्ड निक्सन, इन्होंने किस तरह से इंडिया के ओर अपना रुख सही नहीं रखा था और भारत को प्रेशराइज किया था कि जो है वो पा, पाकिस्तान के साथ ज़्यादा आक्रामकता से पेश ना आए। और फ्रेंड्स अगर हम 1965 के वार की बात करें तो पाकिस्तान द्वारा ऑपरेशन गिब्राल्टर ये लॉन्च किया गया था जम्मू एंड कश्मीर में घुसपैठ करने के लिए, और उसके बाद फिर दोनों अमेरिका और रशिया की मध्यस्थता के बाद फिर सीज फायर भी किया गया। इसके लिए यूनाइटेड नेशन का जो रेजोल्यूशन है 211, इसको यहाँ पर अप्लाई किया गया। और इस वक्त फ्रेंड भारत के प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री जी और सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी भारत के प्रेसिडेंट थे। Which of the following became the first country to approve sales of lab created meat? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स सिंगापुर ने लैब निर्मित मांस की बिक्री को मंजूरी दी है और ऐसा करने वाला ये पहला देश बन गया है। सिंगापुर का आप ये फ्लैग भी देख लें तो 5 स्टार है इसमें। Ramayan cruise tour is being started on which river? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स रामायण क्रूज टूर इसकी शुरुआत सरयू नदी पर की जा रही है। जो तो ये जो नेशनल वाटरवेज है इसकी संख्या है 40, नेशनल वाटरवेज 40 पर ये क्रूज शिप जो चलाई जाएगी। तो इसके तहत फ्रेंड्स क्या होगा, जो ये क्रूज है इसका जो थीम होगा, इंटीरियर्स का जो थीम है वो रामचरितमानस पर बेस्ड होगा और इस नदी के किनारे जितने भी घाट्स हैं उन सभी का अवलोकन किया जा सकता है, उन सभी को देखा जा सकता है टूरिस्ट द्वारा। और फ्रेंड्स जब ये पूरा टूर खत्म हो जाए तो उसके बाद फिर सरयू आरती में भी शामिल हुआ जा सकता है।
Whose death anniversary is observed as Mahaparinirvan Divas on 6th December? The correct answer is option C. तो 6 दिसंबर को महापरिनिर्वाण दिवस के रूप में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की पुण्यतिथि मनाई जाती है। पुण्यतिथि मतलब फ्रेंड्स डेथ एनिवर्सरी। तो इनका जन्म 14 अप्रैल 1891 में हुआ था और इनकी जो डेथ हुई वो 6 दिसंबर 1956 को हुआ, छप्पन को हुई। ये डायबिटीज़ के पेशेंट थे। और फ्रेंड्स मरणोपरांत इनको भारत रत्न मिला 1990 में। और भारत के स्वतंत्र भारत के पहले ये लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर रहे, साथ ही chief architect of the constitution of India इनको कहा जाता है। और फ्रेंड्स साथ ही अगर इनकी लिखी हुई बुक्स की बात करें तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, एग्जाम में पूछ ली जाती हैं। Essays on untouchables and untouchability, the untouchables who were they and why they became untouchables, the annihilation of caste, Pakistan और the partition of India, the Buddha and his Dhamma, waiting for a visa, the problem of the rupee, its origin and its solution, who were the Shudras, Buddha और कार्ल मार्क्स, मूक नायक। तो फ्रेंड्स ये सभी इंपॉर्टेंट हैं, खास करके the problem of the rupee, Mook Nayak and Buddha and his Dhamma, ये कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो आप इनको याद रखना। United Nations Conference on Trade and Development recently declared Invest India as the winner of the United Nations Investment Promotion Award 2020. Where is the headquarters of UNCTAD located? The correct answer is option D. संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन अंकटाड ने हाल ही में इन्वेस्ट इंडिया को संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार 2020 के विजेता के रूप में घोषित किया है। तो जो ये अंकटाड है इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। इसको फ्रेंड्स अंकटाड बोलते हैं, UNCTAD। और फ्रेंड्स अगर हम इन्वेस्ट इंडिया की बात करें तो इन्वेस्ट इंडिया भारत में विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार द्वारा बनाई गई एक नॉन प्रॉफिट वेंचर है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के department for promotion of industry and internal trade के अंडर काम करती है। और फ्रेंड्स अगर हम अंकटाड की बात करें तो 1964 में इसका गठन हुआ और इसके सेक्रेटरी जनरल हैं Mukhisa Kituyi. Who among the following have won Times 2020 Person of the Year Reader Poll? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स इसेंशियल वर्कर्स को टाइम का 2020 person of the year reader poll मिला है। इसेंशियल वर्कर्स में आते हैं nurses, doctors, delivery people, grocery store employees और इसी तरह के और भी लोग जिन्होंने कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान एक फ्रंट लाइन रहकर काम किया है, लोगों की अपनी, अपनी ज़िंदगी पर रिस्क लेकर लोगों की सेवा की है, तो उन्हें बोला गया है essential workers.
Who has been appointed as the first chief executive officer of the WHO Foundation? The correct answer is option A. WHO Foundation के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में अनिल सोनी को नियुक्त किया गया है। और जो ये WHO foundation है इसका हेडक्वार्टर्स रहेगा जिनेवा में। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कोरोना संकट के बीच मई 2020 में विश्व स्वास्थ्य संगठन फाउंडेशन इसकी शुरुआत की थी। तो फ्रेंड्स जो अनिल सोनी है इनका जो मेन फोकस ये रहेगा कि दुनिया में स्वास्थ्य क्षेत्र के नई तकनीक का इस्तेमाल किया जाए, स्वास्थ्य क्षेत्र में नई तकनीक का इस्तेमाल किया जाए और उनका आम लोगों तक फायदा पहुंचाने पर इनका जो है फोकस रहेगा। Recently, China became the second nation to plant flag on the moon. Which of the following country planted the first flag on the moon? The correct answer is option D. तो हाल ही में चीन चंद्रमा पर झंडा लगाने वाला दूसरा राष्ट्र बना है। इससे पहले यह काम यूनाइटेड स्टेट्स कर चुका है उन्नीस सौ उनहत्तर में अपने अपोलो 11 मिशन के दौरान। और फ्रेंड्स तब से लेकर 1972 तक इसने पांच बार इस तरह अपने फ्लैग चंद्रमा पर लगाए हैं। और फ्रेंड जो अब हम अगर चाइना की बात करें तो जो ये चाइना ने अपना फ्लैग चंद्रमा पर लगाया है तो ये इन्होंने किया है चैंग फाइव प्रोब के तहत, जो कि इसने अभी हाल ही में चौबीस नवंबर को लॉन्च किया था। तो इसका मकसद है कि चंद्रमा से सोइल सैंपल्स लाना। और फ्रेंड्स अगर हम चंद्रमा की बात करें तो याद रखना ओशियन ऑफ स्टॉर्म्स आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा, तो ओशियन ऑफ स्टॉर्म्स ये फ्रेंड्स जो चंद्रमा की सतह है इस पे लार्जेस्ट डार्क स्पॉट है। तो ये आप याद रखना, कई बार SSC एग्जाम में पूछा गया है कि ओशियन ऑफ स्टॉर्म्स और साथ ही एक और टर्म है सी ऑफ ट्रैंक्विलिटी, तो ये दोनों ही टर्म मून से रिलेटेड हैं, कई एग्जाम्स में पूछा गया है। Adar Poonawalla, who is among six people named Asians of the Year, is the CEO of which company? The correct answer is option B. Adar Poonawalla जो एशियंस ऑफ द ईयर के लिए नामी छह लोगों में से एक हैं, ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सीईओ हैं। और फ्रेंड्स अगर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की बात करें तो ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरर है। और फ्रेंड्स जो ये एशियंस ऑफ द ईयर है ये खिताब दिया गया है सिंगापुर का एक जो डेली न्यूज़पेपर है द स्ट्रेट्स टाइम द्वारा। और अगर हम सीरम इंस्टीट्यूट की बात करें तो इसका हेडक्वार्टर्स पुणे में है। और फ्रेंड्स ये यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड और एक जो ब्रिटिश स्वीडिश फार्मास्यूटिकल कंपनी है एस्ट्राजेनेका, इसके साथ मिलकर कोविड नाइन्टीन वैक्सीन भारत में डेवलप की जा रही है जिसका नाम है Covishield.
Which of the following has recently cancelled the license of Maharashtra based the Karad Janata Sahakari Bank? The correct answer is option A. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में महाराष्ट्र स्थित द कराड जनता सहकारी बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है। और फ्रेंड्स ये जो लाइसेंस रद्द किया गया है ये इसलिए किया गया है क्योंकि इस बैंक ने जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास है इसकी सेक्शन छप्पन को वायलेट किया है। लेकिन फ्रेंड्स जो इसमें जितना भी डिपॉजिट है, जो भी लोगों का डिपॉजिट है, वो सभी की भरपाई करेगी DICGC। तो फ्रेंड्स जल्दी से जान लेते हैं DICGC के बारे में क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। देखिए इसकी फुल फॉर्म होती है deposit insurance and credit guarantee corporation. ये फ्रेंड्स RBI की सब्सिडरी है और इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। ये सभी बैंक डिपॉजिट्स जैसे सेविंग्स, फिक्स्ड, करंट डिपॉजिट्स, इन सभी का इंश्योरेंस करती है पाँच लाख रुपए तक का, और इसका जो प्रीमियम है वो बैंक पे करता है। इसका मतलब कस्टमर को ये फ्री ऑफ कॉस्ट इंश्योरेंस मिलता है। यानी अगर मान लीजिए किसी बैंक को कोई बैंक बंद करना पड़ रहा है और आपका उसमें डिपॉजिट है तो पाँच लाख रुपए तक के डिपॉजिट को आपको ये DICGC ये आपको उसका भरपाई करेगी, भुगतान करेगी। और RBI की फ्रेंड्स अगर बात करें तो इसने हाल ही में मई 2020 में CKP कोऑपरेटिव बैंक इसका भी लाइसेंस रद्द किया है। In which state Majerhat bridge has been renamed as Jai Hind bridge? The correct answer is option C. तो वेस्ट बंगाल में मेजरहाट पुल का नाम बदलकर जय हिंद पुल रखा गया है। ये पुल फ्रेंड्स दो साल पहले कोलैप्स हो गया था, तो अब इसका फिर से उद्घाटन किया गया है और इसका नाम अब किया गया है जय हिंद ब्रिज। अगर वेस्ट बंगाल की बात करें तो यहाँ के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़, कैपिटल है कोलकाता, और ये उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम, आसाम, नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से अपनी लैंड बॉर्डर शेयर करता है। Buxa tiger reserve, Gorumara national park, Jaldapara national park, Sundarbans national park, Neora valley national park और सिंगालीला नेशनल पार्क, ये सभी फ्रेंड्स आप याद रखना, ये सभी वेस्ट बंगाल में हैं। और वेस्ट बंगाल से जुड़े अगर हाल ही के Current Affairs की बात करें तो वेस्ट बंगाल सरकार ने अपनी खुद की एक सेल्फ स्कैन ऐप ये लॉन्च की है डॉक्यूमेंट्स स्कैन करने के लिए। साथ ही फ्रेंड्स कोलकाता में इंडिया की पहली ट्राम लाइब्रेरी ये चालू की गई है। ट्रैम लाइब्रेरी मतलब फ्रेंड्स एक चलती फिरती गाड़ी जिसमें कि काफ़ी बुक्स रहेंगी और अगर कोई शौकीन है पढ़ने का तो वो उसमें बैठे और पढ़ पढ़ता रहे अपना। साथ ही फ्रेंड्स वेस्ट बंगाल ने एक एंटी इलेक्ट्रोक्यूशन सेल ये बनाई है ताकि जो एलिफेंट्स हैं उनको इलेक्ट्रिक शॉक से बचाया जा सके। इलेक्ट्रोक्यूशन का मतलब होता है करंट लगना, शॉक लगना। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ की सीएम ममता बनर्जी ने अपनी स्कीम, अपनी गवर्नमेंट स्कीम्स को लोगों तक पहुंचाने के लिए दुआरे सरकार इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
How much has RBI increased the single transaction limit from rupees 2000 on contactless payments without PIN? The correct answer is option C. तो आरबीआई ने बिना पिन के संपर्क रहित भुगतान पर एकल लेन देन सीमा को 2000 रुपए से बढ़ाकर कर दिया है 5000 रुपीस। अच्छा फ्रेंड्स, जो ये कॉन्टैक्टलेस जो पेमेंट होता है विदाउट पिन, ये होता है फ्रेंड्स नियर फील्ड कम्युनिकेशन यानी एनएफसी द्वारा। तो इसके बारे में भी जल्दी से जान लेते हैं, या भी ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। देखिए, जो क्रेडिट कार्ड होते हैं उसमें एनएफसी चिप होती है यानी नियर फील्ड कम्युनिकेशन चिप होती है। तो एक रीडर रखा रहता है, जिस जिस भी आप मर्चेंट को जो मर्चेंट जिसके पास आप पेमेंट करना चाहते हैं उसके पास एक रीडर रखा होता है। तो आप अपनी जो ये चिप है, जो आप क्रेडिट कार्ड है उसके अंदर ये एनएफसी चिप है, तो उस क्रेडिट कार्ड को उस रीडर के सामने दिखाओ तो वो रीडर जो है आपकी क्रेडिट कार्ड को रीड करेगा और वहां से अमाउंट को डिडक्ट कर लेगा। तो फ्रेंड्स, जो इसकी मैक्सिमम डिस्टेंस रहती है इन दोनों के बीच में वो पाँच सेंटीमीटर की होनी चाहिए मैक्सिमम, ठीक है। और सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इसकी जो अमाउंट है वो लेस रखी जाती है। तो अब इसी अमाउंट को बढ़ा दिया है, तो इस अमाउंट को बढ़ाकर अब पाँच हज़ार कर दिया है। पहले थी इसकी अमाउंट दो हज़ार रुपये तक का भुगतान हो सकता था। Alexander Lukashenko, who has been suspended from all Olympic activities by International Olympic Committee, is the president of which country? The correct answer is option C. तो अलेक्जेंडर लुकाशेंको, जिन्हें आईओसी द्वारा सभी ओलंपिक गतिविधियों से निलंबित कर दिया गया है, ये बेलारूस देश के राष्ट्रपति हैं। और फ्रेंड्स, जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के जो प्रेसिडेंट हैं थॉमस बाक, इन्होंने कहा है कि जो ये बेलारूस के जो प्रेसिडेंट हैं ये प्लेयर्स के साथ पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन ये करते हैं, या फिर जो एथलीट्स हैं उनको पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन होने से बचाते नहीं हैं। और फ्रेंड्स, अगर हम इनकी बात करें जो ये प्रेसिडेंट है बेलारूस के, तो ये अब तक छः बार प्रेसिडेंट बन चुके हैं और हर इलेक्शन में इस तरह के आरोप लगते आए हैं कि कुछ ना कुछ गड़बड़ी की गई है। तो काफ़ी कंट्रोवर्शियल ये फिगर हैं और काफ़ी चर्चा में रहते हैं ये। Ravi Patwardhan, who passed away recently, was the famous actor from which film industry? The correct answer is option C. Ravi Patwardhan, जिनका हाल ही में निधन हो गया, ये मराठी फिल्म उद्योग के प्रसिद्ध अभिनेता थे। हालांकि इन्होंने हिंदी मूवीज में भी काम किया है, जैसे कि Tezaab, Ankush. Narendra Singh Kapany, who passed away recently, is also known as. The correct answer is option B. Narendra Singh Kapany, जिनका हाल ही में निधन हो गया है, इन्हें friends father of fibre optics के नाम से जाना जाता है।
और इन्होंने जो ये फाइबर ऑप्टिक्स टर्म है ये इन्होंने ही कॉइन की थी, इन्होंने ही इस टर्म को ईजाद किया था 1956 में। अगर फ्रेंड्स हम ऑप्टिकल फाइबर के बारे में जानें तो ये एक ऐसी पतली तार होती है जिससे लाइट का उपयोग करके डेटा ट्रांसफर बहुत तेजी से किया जा सकता है और ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के सिद्धांत पर चलता है। इसमें बिजली का संचार नहीं होता बल्कि लाइट का संचार होता है। ऑप्टिकल फाइबर जो है ये पतले कांच या प्लास्टिक से बनी एक लंबी तार होती है। Who won the Sakhir Grand Prix? The correct answer is option A. तो साकिर ग्रां प्री ये जीती है सर्जियो पेरेज ने, जो कि मैक्सिकन रेसिंग ड्राइवर हैं। Which of the following organization conferred International King Bhumibol World Soil Day Award to the Indian Council of Agricultural Research? The correct answer is option D. तो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी फाओ ने भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर को अंतर्राष्ट्रीय राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार से सम्मानित किया है। और फ्रेंड्स ये सम्मान दिया गया है वर्ल्ड सॉइल डे के दिन यानी फिफ्थ दिसंबर के दिन। अगर फ्रेंड्स एफएओ की बात करें यानी फाओ जिसे बोलते हैं, इसका हेडक्वार्टर्स है इटली के रोम शहर में और इसका मोटो है friends let them be bread. और इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1945 में। Let there be bread motto जो है इसका let there be bread. Which state's cyber crime prevention department has obtained a software from Interpol called Crawler to track suspects of child pornography? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स महाराष्ट्र सरकार ने चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज के खिलाफ एक मुहिम शुरू की हुई है जिसका नाम है ऑपरेशन ब्लैक फेस। इसी मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए इसने इंटरपोल से क्रोलर नामक सॉफ्टवेयर लिया है। इसके थ्रू चाइल्ड पोर्नोग्राफी में लिप्त संदिग्धों पर नजर रखी जा सकेगी। इंटरपोल यानी इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर्स है फ्रांस के लियोन शहर में। As per the new survey conducted by Nepal and China, the height of Mount Everest has become taller by. The correct answer is option C. Nepal और चीन द्वारा किए गए नए सर्वेक्षण के अनुसार माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 86 सेंटीमीटर बढ़ गई है। तो फ्रेंड्स नेपाल और चाइना इन दोनों के फॉरेन मिनिस्टर्स ने यह सर्टिफाई किया है कि जो अब एवरेस्ट की जो हाइट है वो 8848.86 ये मीटर है इसकी अब हाइट, और उन्नीस सौ चौवन में फ्रेंड्स ये रही 8848 मीटर। और फ्रेंड्स साथ ही अगर माउंट एवरेस्ट की बात करें तो ये आपने फैक्ट बहुत कम सुना होगा कि राधानाथ सिकदर, इन्होंने फ्रेंड्स सबसे पहले बताया था कि जो माउंट एवरेस्ट है वो सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है और इन्होंने ही इसकी जो हाइट है उसको कैलकुलेट करने में अपना योगदान दिया था। तो नाम याद रखना राधानाथ सिकदर। और फ्रेंड्स 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को न्यूजीलैंड के एडमोंड हिलेरी और इंडियन नेपाली तेनजिंग नोर्गे, ये दोनों पहले पर्वतारोही बने जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर फतेह हासिल की, यानी उस पर चढ़े। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ पर्वत शिखर दिए गए हैं, तो इनको आप देख सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं ये भी। तो देखिए जैसे ये है लोत्से, तो फ्रेंड्स ये जो है एवरेस्ट, केटू और कंचनजंगा के बाद चौथा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। और इसके बाद है फ्रेंड्स माउंट मकालू, ये फिफ्थ नंबर का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। तो आप ये याद रखना, SSC जैसे एग्जाम्स में या रेलवेज एग्जाम में पूछा जाता है। और फ्रेंड्स माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागरमाथा बोलते हैं और तिब्बत में इसको बोलते हैं Chomolungma. Which asset management company launched India's first international diversified REIT fund of funds? The correct answer is option D. तो कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड ने भारत की पहली international diversified REIT fund of funds की शुरुआत की है। REIT का मतलब है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। तो फ्रेंड्स जो ये इसने पहली international diversified REIT fund launch किया है, तो अब इसको जो है एस ए, इसको S M A M Asia R E I T sub trust fund में इन्वेस्ट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपको ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि म्यूचुअल फंड और एसेट मैनेजमेंट कंपनी इसमें क्या अंतर है। तो फ्रेंड्स इसमें कुछ भी अंतर नहीं होता है। एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो है कई सारे म्यूचुअल फंड्स को देखती है, यानी उनको अरेंज करती है। तो एसेट मैनेजमेंट कंपनी का काम यही होता है कि कोई जैसे एक पूल है, फंड का कोई पूल है, तो उसको किस समय और किस अच्छी जगह पर उसको इन्वेस्ट किया जाए ताकि अच्छा रिटर्न मिले। तो ये सभी मैनेजमेंट जो है ये एसेट मैनेजमेंट कंपनी द्वारा किया जाता है। और फ्रेंड्स ये एसेट मैनेजमेंट कंपनी सेबी में रजिस्टर्ड होती है। What is the rank of India in the climate change performance index 2021? The correct answer is option A. जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत की रैंक है 10वीं। और फ्रेंड्स इसको जारी करता है जर्मन वॉच और new climate institute and climate action network. और फ्रेंड्स इसमें सबसे लास्ट में रहा है यूनाइटेड स्टेट्स। और फर्स्ट रैंक, सेकंड रैंक और थर्ड रैंक ये किसी को नहीं दी गई है, क्योंकि कोई भी कंट्री इन चारों पैरामीटर्स पर सी एच जी एमिशन यानी greenhouse gas emissions, renewable energy, energy use, climate policy, इन चारों पर कोई भी कंट्री पूरी तरह खरी नहीं उतरती है। तो इसीलिए फोर्थ रैंक दी गई है स्वीडन को। तो यही आपको सबसे अच्छी रैंक मानी जाएगी स्वीडन की। और फ्रेंड्स तो ये आप मैंने पूरी इसकी डिटेल बता दी है। आगे बढ़ते हैं। Which bank has approved a 2.5 million dollar technical assistance to support advanced biofuel development in India?
The correct answer is option C. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत में उन्नत जैव ईंधन विकास का समर्थन करने के लिए 2.5 मिलियन अमेरिकी डॉलर की तकनीकी सहायता को मंजूरी दी है। साथ ही फ्रेंड्स इन सभी के हेडक्वार्टर्स देख लेते हैं। तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में। न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहा जाता था, इसका हेडक्वार्टर्स है शंघाई। और एशियन डेवलपमेंट बैंक इसका हेडक्वार्टर्स है मनीला इन फिलीपींस। और Asian infrastructure and investment bank इसका हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में। साथ ही फ्रेंड्स अगर हम एशियन डेवलपमेंट बैंक की बात करें तो बेंगलुरु पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के को अपग्रेड करने के लिए 190 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी एडीबी ने अप्रूव किया है। साथ ही एडीबी ने राजस्थान के सेकेंडरी टाउन्स इनको डेवलप करने के लिए 300 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। और भारत को कोविड 19 से फाइट करने के लिए, यानी इसमें भारत को इससे आगे बढ़ने के लिए 1.5 बिलियन यूएस डॉलर का लोन भी एडीबी ने अप्रूव किया है। साथ ही फ्रेंड्स वेस्ट बंगाल में रिसोर्स प्लानिंग के लिए भी एडीबी ने 50 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। Recently, in which two states has the central government recognized two new zoos? The correct answer is option C. तो हाल ही में बिहार और उत्तर प्रदेश राज्यों में केंद्र सरकार ने दो नए चिड़ियाघरों को मान्यता दी है। तो राजगीर जू सफारी जो कि नालंदा बिहार में है और शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान जो कि उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में है, इन सभी को चिड़ियाघर के रूप में मान्यता दी गई है। इसी के साथ फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में अब नौ चिड़ियाघर हो जाएंगे। तो जो भी उत्तर प्रदेश एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं यहाँ, यहाँ, यहाँ से ये फैक्ट पूछा जा सकता है। International Day of Civil Aviation Day is observed on which day? The correct answer is option A. अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस 7 दिसंबर को मनाया जाता है। और फ्रेंड्स जो इंटरनेशनल सिविल एविएशन का जो कन्वेंशन था ये साइन हुआ था 1944 को और इसे शिकागो कन्वेंशन भी बोला जाता है। Who became the first Indian woman to score in a professional European football league? The correct answer is option D. तो पेशेवर यूरोपीय फुटबॉल लीग में स्कोर करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है मणिपुर की नंगोम बाला देवी और ये खेल रही है रेंजर्स एफसी की तरफ से स्कॉटिश विमेंस प्रीमियर लीग में और ये मणिपुर की हैं, ये भी आप याद रखना। Indian origin Raj Chauhan has been elected as the Speaker of Legislative Assembly in which country? The correct answer is option B. तो भारतीय मूल के राज चौहान को कनाडा देश में विधानसभा अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। स्पेसिफिकली अगर बात करें तो ब्रिटिश कोलंबिया लेजिस्लेटिव असेंबली, तो यहाँ के फ्रेंड्स ये स्पीकर इलेक्ट किए गए हैं।
Who has become PETA India's person of the year 2020? The correct answer is option D. तो पेटा इंडिया का पर्सन ऑफ द ईयर 2020 ये बनाया गया है जॉन अब्राहम को। Recently, wicketkeeper batsman Parthiv Patel announced his retirement from all forms of cricket. In which year did he debut in international cricket? The correct answer is option C. तो हाल ही में विकेट कीपर बल्लेबाज पार्थिव पटेल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है और इन्होंने सन 2002 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में डेब्यू किया था, जब इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ अपना पहला मैच खेला था 17 साल की एज में। How many Indian women have found a mention in Forbes list of world's 100 most powerful women? The correct answer is option D. Forbes द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में तीन भारतीय महिलाओं को जगह मिली है और इनमें निर्मला सीतारमन जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, इनको इकतालीसवीं रैंक मिली है। इसके बाद आई हैं रोशनी नादर मल्होत्रा जो कि एचसीएल एंटरप्राइज की सीईओ हैं, इनकी रैंक रही है फिफ्टी फिफ्थ। और उसके बाद है बायोकॉन की फाउंडर किरण मजूमदार शॉ जिनकी रैंक रही है सिक्सटी एट्थ। और friends, German chancellor Angela Merkel ने लगातार दसवें साल इस लिस्ट को टॉप किया है। US vice president elect Kamala Harris इसमें तीसरे नंबर पर रही हैं। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें हाल ही में जारी फॉर्चून टॉप 100 ग्लोबल कंपनीज की, तो इसमें भारत की रिलायंस कंपनी ने नाइन्टी सिक्स्थ रैंक हासिल की है। साथ ही फ्रेंड्स, कोटक वेल्थ हुरुन इस, इसके द्वारा जो जारी किया गया है कि इंडिया की रिचेस्ट वुमन कौन है, तो ये है रोशनी नादर मल्होत्रा जो कि एचसीएल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन है, जैसा कि आपको पहले भी मैंने बताया। साथ ही फ्रेंड्स, अगर बात करें फोर्ब्स द्वारा जारी की गई इंडिया के रिचेस्ट जो पर्सन है तो वे हैं मुकेश अंबानी, दूसरे नंबर पर हैं गौतम अडानी और तीसरे नंबर पर हैं शिव नादर। तो फ्रेंड्स, ये सभी हाल ही के Current Affairs हैं, आपके रिवीजन पर्पस के लिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड किए हैं, आप इनको नोट डाउन जरूर कर लेना। Which among the following country will offer free COVID-19 vaccination to all residents? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स, फिनलैंड अपने सभी निवासियों को मुफ्त कोविड नाइन्टीन टीकाकरण प्रदान करेगा। फिनलैंड की अगर बात करें तो यहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं सना मरीन, कैपिटल है हेलसिंकी और करेंसी है यूरो। फ्रेंड्स, जल्दी से एक छोटा सा कंसेप्ट देख लेते हैं। देखिए, तीन, तीन टर्म आपने सुनी होंगी, एक तो नॉर्डिक, इस एक होता है स्कैंडिनेवियन और एक होता है बाल्टिक कंट्रीज। तो फ्रेंड्स, इन तीनों में क्या अंतर है? देखिए, सबसे पहले बात करते हैं हम स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की। तो डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन, इनको बोलते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। और अगर आप इनमें फिनलैंड और आइसलैंड को भी ऐड कर दें तो ये बन जाती है नॉर्डिक कंट्रीज। और आप देखिए, सबसे नीचे देखिए, तीन कंट्रीज आपको देख रही, दिख रही होंगी, एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया। इनको बोलते हैं फ्रेंड्स बाल्टिक कंट्रीज।
तो आई होप आपको इन तीनों में अंतर समझ में आ गया होगा। Sringeri Math, whose pujaris did the rituals for the Bhumi Pujan at the new Indian Parliament building site, is located in which state? The correct answer is option B. Sringeri Math, जिसके पुजारियों ने नए भारतीय संसद भवन स्थल पर भूजन, भूमि पूजन के लिए अनुष्ठान किया, ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। फ्रेंड्स, जल्दी से नए संसद भवन के बारे में जान लेते हैं। देखिए, जो ये नया संसद भवन है ये 64,500 स्क्वायर मीटर क्षेत्रफल में बनेगा। त्रिकोण आकार में होगा ये भवन और इसकी ऊंचाई उतनी ही होगी जितनी मौजूदा संसद भवन की है। साथ ही फ्रेंड्स, इसके निर्माण की जो टोटल कॉस्ट बताई जा रही है वो है 971 करोड़ रुपीस। और नए भवन के लोकसभा चैम्बर में 888 सदस्यों और राज्यसभा चैम्बर में 384 सदस्यों के बैठने की क्षमता होगी। संयुक्त सत्र यानी जॉइंट सेशन के दौरान लोकसभा कक्ष में 1224 सदस्यों के बैठने की व्यवस्था भी इसमें की जाएगी। अच्छा, ये सीटिंग कैपेसिटी फ्रेंड्स इसलिए बढ़ाई जा रही है क्योंकि 2026 में लोकसभा सीटों का नए सिरे से परिसीमन यानी डिलिमिटेशन होना है। इसके बाद सांसदों की संख्या बढ़ सकती है और इसकी लोकेशन जो है वो पुराने संसद भवन के ठीक सामने है। और फ्रेंड्स, जो ये पार्लियामेंट बिल्डिंग बनेगी ये सेंट्रल विस्टा इस प्रोजेक्ट के तहत बनेगी। अब ये सेंट्रल विस्टा क्या है? तो फ्रेंड्स, जो राजपथ है इसके दोनों तरफ के इलाकों को सेंट्रल विस्टा कहते हैं। राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट तक का इलाका इसके अंतर्गत आता है। तो प्रेसिडेंट, जो प्रेसिडेंट का जो हाउस है, है ना, और आपका ये पार्लियामेंट बिल्डिंग है, साउथ ब्लॉक है। तो फ्रेंड्स, ये सभी जो है गवर्नमेंट का अब ये कहना है कि इन सभी को रिनोवेट करने की जरूरत है। तो ये रिनोवेशन का जो काम है ये सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट इसके तहत किया जाएगा और इसकी टोटल कॉस्ट आएगी 20,000 करोड़ रुपीस। यानी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है ये 20,000 करोड़ रुपीस की एक प्रोजेक्ट है। Eluru town, which has recently been affected by a mysterious illness, is located in which state? The correct answer is option D. तो एलुरु शहर जो हाल ही में एक रहस्यमय बीमारी से प्रभावित है ये आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। तो फ्रेंड्स, इस टाउन की 70% पॉपुलेशन इस रहस्यमयी बीमारी की चपेट में आई है। सभी लोगों में उल्टी, सिर दर्द और दौरे पड़ने की शिकायत बताई जा रही है। 45 में से 25 पेशेंट्स के ब्लड सैंपल्स में लेड और निकल इसके ट्रेस पाए गए हैं, यानी इसको ट्रेस किया गया है। तो ये भी एक कारण हो सकता है इस बीमारी के जो बढ़ने का। फ्रेंड्स देखिए, आपको पता होगा कि कोविड नाइन्टीन की वजह से काफ़ी एक्सेस में ब्लीचिंग पाउडर और क्लोरीन का यूज़ किया जा रहा है सैनिटेशन करने के लिए। तो इसकी वजह से वाटर कंटामिनेशन कहीं ना कहीं होना ये है लाजमी है। तो इसी की वजह से ये जो लेड और निकल के जो ट्रेसेस पाए गए हैं, तो एक कारण हो सकता है कि इसी की वजह से ये बीमारी फैली हो।
According to Google India's year in search 2020, what is the top trending query overall in the year 2020? The correct answer is option A. तो friends Google India's year in search 2020, तो इसके अनुसार जो भारत में जो टॉप ट्रेंडिंग क्वेरी रही है वो रही है आईपीएल यानी इंडियन प्रीमियर लीग। और फ्रेंड्स जो आईपीएल 2020 है ये 19 सितंबर से 10 नवंबर तक खेला गया यूएई में यानी संयुक्त अरब अमीरात में। और आईपीएल के चेयरमैन हैं ब्रिजेश पटेल, ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, याद रखना। और इस बार की जो आईपीएल विनर रही है ये रही है मुंबई इंडियंस, जिन्होंने दिल्ली कैपिटल्स को हराया है। Which among the following bank has announced a bancassurance partnership with ICICI Prudential Life Insurance? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स मुंबई स्थित आरबीएल बैंक ने आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस के साथ बैंक अश्योरेंस पैक्ट को साइन किया है। बैंक अश्योरेंस का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? देखिए, जब कोई बैंक किसी इंश्योरेंस कंपनी के साथ बैंक अश्योरेंस पैक्ट को साइन करता है तो इसका मतलब ये होता है कि वो बैंक अपने कस्टमर्स को उस इंश्योरेंस कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं, जो लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं, उनको सेल करेगा, उनकी पेशकश करेगा। तो इससे एक तो देखिए जो इंश्योरेंस कंपनी है उसको तो ये फायदा है कि उसकी मार्केट रीच बढ़ जाती है, साथ ही जो बैंक है उनका भी फायदा है क्योंकि उनको कमीशन या फिर एक फिक्स फी उनको फी उनको मिलती है, बैंक को मिलती है। तो फ्रेंड्स जितना अच्छा बैंक होगा उतना अच्छा ही वो अप्रोच कर पाएगा कस्टमर्स को, ठीक है। अगर हम हाल ही के देखें इसी तरह के पैक्ट्स के, तो एच डी एफ सी लाइफ ने येस बैंक के साथ इस तरह का पैक्ट साइन किया है। S B I life insurance ने येस बैंक के साथ बैंक अश्योरेंस पैक्ट साइन किया है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड इसने भी येस बैंक के साथ बैंक अश्योरेंस पैक्ट साइन किया है। What does the letter I stand for in PM Vani? The correct answer is option B. तो पीएम वानी, इसमें आई का मतलब है इंटरफेस। अगर फुल फॉर्म की बात करें तो prime minister wifi access network interface. अगर संक्षेप में इस स्कीम को जाने फ्रेंड्स, तो ये सार्वजनिक वाईफाई नेटवर्क प्रोवाइड कराने से रिलेटेड स्कीम है और इसके द्वारा देश में कहीं से भी आसानी से इंटरनेट एक्सेस मिल सकेगा। और फ्रेंड्स याद रखना कि इस स्कीम के तहत एक करोड़ डेटा सेंटर कंट्री में सेटअप किए जाएंगे। तो ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि कितने डेटा सेंटर प्रोवाइड कराए जाएंगे अंडर पीएम वानी स्कीम, तो आंसर होगा वन crore data centres. In which country Anindya Banerjee has been appointed as the ambassador of India? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स रिपब्लिक ऑफ कोरिया में अनिंद्य बनर्जी को भारत के राजदूत में नियुक्त किया गया है। अगर हम हाल ही के नियुक्त एम्बेसडर्स की बात करें जो भारत ने नियुक्त किए हैं विदेश में, तो फ्रेंड्स विशाल वी शर्मा, इनको यूनेस्को में भारत का परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव नियुक्त किया गया है।
साथ ही सुशील कुमार सिंगल, इनको सोलोमन आइलैंड में भारत का नेक्स्ट हाई कमिश्नर अपॉइंट किया गया है। राहुल श्रीवास्तवा, इनको अल्बानिया में नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। ए अजय कुमार, इनको रिपब्लिक ऑफ बुरुंडी में नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। डॉक्टर नीना मल्होत्रा, इनको सैन मैरिनो में भारत की नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त की गई है। मनोज कुमार भारती, इनको रिपब्लिक ऑफ इंडोनेशिया में नेक्स्ट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। प्रदीप कुमार रावत, इनको नीदरलैंड्स में भारत का एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। जयदीप मजूमदार, इनको होली सी में नेक्स्ट एम्बेसडर बनाया गया है। तन्मय लाल, इनको स्वीडन में भारत का नेक्स्ट एम्बेसडर बनाया गया है। के नंदिनी सिंगला, इनको मॉरिशस में भारत की नेक्स्ट हाई कमिश्नर बनाया गया है। Recently, International Olympic Committee has added break dancing as official sport for which Olympics? The correct answer is option B. तो हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने ब्रेक डांसिंग को पेरिस 2024 में जो ओलंपिक खेले जाएंगे उनके लिए आधिकारिक खेल के रूप में जोड़ा है। फ्रेंड्स, इसके अलावा तीन और खेल जोड़े गए हैं, surfing, skateboarding and sports climbing. Friends, अगर हम ऑप्शन ए की बात करें टोक्यो 2020, तो ये कोविड 19 के कारण अब पोस्टपोन हो चुका है। अब ये होगा 23 जुलाई 2021 से लेकर 8 अगस्त 2021 के बीच और ये बत्तीसवां एडिशन रहने वाला है। याद रखना, पेपर में इस तरह से पूछ सकते हैं कि टोक्यो 2020 ओलंपिक जो है ये कौन सा एडिशन है, तो आंसर होगा बत्तीसवां एडिशन और इसका मोटो रहेगा united by emotion. The Union Ministry of Education has issued a new bag policy in which the weight of the bag will not exceed how many kilograms? The correct answer is option A. तो केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने एक नई बैग नीति जारी की है जिसमें बैग का वजन पाँच किलोग्राम से अधिक नहीं होगा। और फ्रेंड, जो क्लास वन से लेकर टेन तक के बच्चे हैं तो उनके वेट से दस परसेंट ज़्यादा स्कूल बैग का वेट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और इसमें होमवर्क की भी बात बताई गई है कि क्लास क्लास सेकंड तक कोई भी होमवर्क नहीं दिया जाएगा और क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्व तक केवल दो घंटे तक का होमवर्क ही दिया जाएगा, मतलब जो दो घंटे तक में पूरा हो जाए। तो देखिए, जैसे कोई अगर हम बात करें जो ये पॉइंट है कि दस परसेंट से किसी बच्चे का वेट जो है उसके दस परसेंट से ज़्यादा उसके स्कूल बैग का वेट नहीं होना चाहिए। तो देखिए, अगर पहली और दूसरी क्लास के बच्चे की बात करें तो उनका वेट होता है सोलह से बाईस केजी तक का वेट होता है, ठीक है। तो इसका मतलब दस परसेंट कम कर दीजिए, यानी वन पॉइंट सिक्स से टू पॉइंट टू केजी तक का उनका बैग का वेट होना चाहिए, ठीक है। दस परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए ना। तो सोलह और बाईस किलोग्राम के बच्चे होते हैं तो वन पॉइंट सिक्स से टू पॉइंट टू केजी तक का उनका बैग का वेट होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए।
Recently which bank donates rupees ten crore to armed forces flag day fund? The correct answer is option C. तो हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने सशस्त्र सेना झंडा दिवस कोष में 10 करोड़ रुपए दान दिए हैं। एसबीआई के चेयरमैन हैं दिनेश कुमार खारा और इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। Go for zero policy on COVID nineteen is associated with which of the following country? The correct answer is option B. COVID nineteen पर गो फॉर जीरो पॉलिसी ये फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया देश से संबंधित है। Go for zero policy Grattan Institute द्वारा प्रपोज की गई थी। इसके तहत ऑस्ट्रेलियाई सरकार ने टेस्टिंग बढ़ाई, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग इसको तेज किया और मैंडेटरी आइसोलेशन लागू किया। गवर्नमेंट ने क्वारंटीन रूल्स तोड़ने वाले ट्रेवलर्स के लिए एक क्यूआर कोड सिस्टम भी बनाया है। और अब फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया ने कोविड नाइन्टीन केसेस को लगभग रोक लिया है, बहुत कम केसेस यहाँ पर रिपोर्ट किए जा रहे हैं। साथ ही फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया इस बार मालाबार एक्सरसाइज में भी ज्वाइन हुआ। इसके अलावा इंडिया, यूएस और जापान इस एक्सरसाइज में शामिल थे और ये हुई है बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में। तो तेरह साल बाद ऑस्ट्रेलिया ने इसको ज्वाइन किया है। साथ ही फ्रेंड्स पहला इन्वायरमेंट फ्रेंडली स्पेस पोर्ट ये ऑस्ट्रेलिया में लॉन्च किया गया है। ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं स्कॉट मॉरिसन और यहाँ की कैपिटल है Canberra. Human Rights Day is observed each year on which of the following day? The correct answer is option A. मानवाधिकार दिवस प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। 10 दिसंबर को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने 10 दिसंबर 1948 को universal declaration on human rights इसको एडॉप्ट किया था। ये फ्रेंड्स कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में, वेरियस एग्जाम्स में पूछा जा चुका है कि यूनाइटेड नेशंस ने universal declaration of human rights को कब एडॉप्ट किया था, तो इसको आप नोट डाउन जरूर कर लेना। और फ्रेंड्स इस बार का ह्यूमन राइट्स डे थीम रहा है recover better, stand up for human rights. और friends national human rights commission जो भारत में है इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स है दिल्ली में। साथ ही फ्रेंड्स सचिन बामगुडे इनको ह्यूमन राइट्स अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स इस साल फरवरी में इन्हीं सचिन बामगुडे को emerging SME of the year award भी मिला है। एसएमई मतलब small and medium enterprises. In which state a 1.5 kilometre long Koilwar bridge on the Sun River Son River has been inaugurated by Union, Union Minister for Road Transport and Highways Nitin Gadkari? The correct answer is option A. तो बिहार राज्य में सोन नदी पर डेढ़ किलोमीटर लंबे कोइलवर पुल का उद्घाटन केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी जी ने किया है। और ये ब्रिज जो है ये 138 साल पुराने ब्रिज जिसका नाम है अब्दुल बरी ब्रिज, इसको रिप्लेस करेगा और इसको कहा जाएगा Vashishtha Narayan Singh bridge.
साथ ही फ्रेंड्स अभी हाल ही में आपको पता होगा बिहार में इलेक्शन हुए हैं, तो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, साथ खास करके उनके लिए जो बिहार से जुड़े एग्जाम देने वाले हैं। तो फ्रेंड्स जल्दी से देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो इलेक्शन हुए हैं वो तीन फेजेस में हुए हैं, 28 अक्टूबर, 3 नवंबर और 7 नवंबर को। और ये सत्रहवीं बिहार की लोक सत्रहवीं बिहार विधानसभा चुनी गई है, सेवनटीन्थ बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली। और फ्रेंड्स बिहार की अगर लेजिस्लेटिव असेंबली की बात करें तो दो सौ तिरालीस यहाँ पर टोटल सीट्स हैं और मेजोरिटी पाने के लिए 122 सीट्स लानी जरूरी होती हैं। और यहाँ पर जो इस बार वोटिंग परसेंटेज रहा है ये 57.05% रहा है। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं किसको कितनी सीट्स मिली हैं, तो जेडीयू को 43 मिली है, बीजेपी को 74 और आरजेडी को 75। सबसे बड़ी पार्टी आरजेडी बनकर यहाँ पर उभरी है। और अगर एनडीए की बात करें तो 125 सीट्स इसको मिली हैं, यानी 122 मेजोरिटी के लिए चाहिए होती हैं, तो तीन सीट्स ज़्यादा इसको यहाँ पर मिली हैं। Which among the following has started production of 5G equipment in India? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स नोकिया ने भारत में 5G उपकरण का उत्पादन शुरू कर दिया है। तो इसकी चेन्नई में एक फैक्ट्री है, यहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है। तो फ्रेंड्स ये याद रखना, एक आपको यहाँ पर दिख रहा होगा MIMO। तो फ्रेंड्स ये आपके कभी-कभी उसमें एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है massive multiple input multiple output. तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो इक्विपमेंट्स बन रहे हैं तो ये डिफरेंट कंट्रीज में भेजे जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर 5G डिप्लॉयमेंट का काम शुरू हो गया है। नोकिया का हेडक्वार्टर्स है एस्पो इन फिनलैंड में। Who among the following inaugurated the ABTO, Association of Buddhist Tour Operators International Convention in New Delhi? The correct answer is option C. तो friends Union Minister of State for Tourism and Culture Prahlad Singh Patel ने नई दिल्ली में ABTO यानी Association of Buddhist Tour Operators International Convention इसका उद्घाटन किया है। और फ्रेंड्स जो ये कन्वेंशन हो रही है ये एक तीन दिन का एक प्रोग्राम है जो कि 10 से 12 दिसंबर तक मनाया जा रहा है बोध गया इन बिहार में। Which space agency has selected Indian American Raja Chari for its 2024 moon mission? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स नासा ने 2024 के चंद्रमा मिशन के लिए भारतीय अमेरिकी राजा चारी को चुना है। और फ्रेंड्स इस मिशन का नाम है आर्टेमिस प्रोग्राम। इससे पहले याद रखना कि इस मिशन के लिए टोटल 18 एस्ट्रोनॉट्स चुने गए हैं, उनमें से एक है ये राजा चारी। तो फ्रेंड्स जो ये मून मिशन है इसका नाम है आर्टेमिस प्रोग्राम। तो इसके तहत फ्रेंड्स जो नासा है ये अपनी पहली फीमेल एस्ट्रोनॉट और अपना नेक्स्ट मेल एस्ट्रोनॉट मून पर भेजने वाला है, ताकि जो लूनर सरफेस है उसको और अच्छे से एक्सप्लोर किया जा सके। इससे पहले आपको पता होगा कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग और बज एल्ड्रिन ये चांद चांद, चांद पर उतर चुके हैं।
नासा की फुल फॉर्म है National Aeronautics and Space Administration और इसका हेडक्वार्टर्स है Washington DC, United States. Who among the following has been awarded the Ramanujan Prize for Young Mathematicians 2020? The correct answer is option A. तो फ्रेंड्स ब्राजील की कैरोलिना अराउजो, इनको युवा गणितज्ञ रामानुजम पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। और फ्रेंड्स जो ये प्राइज है इसको जो सहायता मिलती है वो Ministry of Science and Technology और Norwegian Academy of Science and Letters इसके द्वारा मिलती है। ये जियोमेट्री की एक्सपर्ट हैं तो इसी फील्ड में इनको ये पुरस्कार दिया गया है। और फ्रेंड्स जो ये पुरस्कार है 2004 में शुरू किया गया था। Researchers from which IIT have developed technology to harvest water from air? The correct answer is option D. तो IIT गुवाहाटी के शोधकर्ताओं ने हवा से पानी निकालने की तकनीक विकसित की है। और फ्रेंड्स जो ये तकनीक इन्होंने विकसित की है ये हाइड्रोफोबिसिटी इस कंसेप्ट पर आधारित है। साथ ही फ्रेंड्स अगर IIT गुवाहाटी से जुड़े Current Affairs की बात करें तो इसने फ्रेंड्स लाइट बीम्स को यूज करके स्पेस ऑप्टिकल कम्युनिकेशन इसको भी डेवलप किया है हाल ही में। और IIT गुवाहाटी के साइंटिस्ट जो हैं इन्होंने बायोफ्यूल और लैक्टिक एसिड प्रोडक्शन के लिए पिंचर कैटलिस्ट इसको डेवलप किया है। साथ ही IIT गुवाहाटी ने इंपीरियल कॉलेज लंदन के साथ मिलकर नैनो पार्टिकल मेटाग्रिड इसको भी डेवलप किया है। Paolo Rossi who passed away recently was the football player of which country? The correct answer is option A. तो पाओलो रोसी जिनका हाल ही में निधन हो गया है ये इटली देश के फुटबॉल खिलाड़ी थे, काफी फेमस खिलाड़ी रहे हैं फ्रेंड्स ये। What is India's rank in the Global House Price Index 2020? The correct answer is option C. तो ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स 2020 में भारत की रैंक रही है फिफ्टी फोर्थ। तो फ्रेंड्स ये क्वार्टर वाइज इन्होंने बताई है। तो 2020 का जो एक थर्ड क्वार्टर चल रहा है तो इसमें फिफ्टी फोर्थ रैंक है। अगर हम कंपेयर करें पिछले साल के क्वार्टर थ्री की तो फोर्टी सेवन्थ रैंक यहाँ पर इंडिया की रही थी। और इसमें जो सबसे अच्छी रैंक आई है वो है टर्की की। Which bank has launched a USD 9 billion vaccine initiative, the Asia Pacific Vaccine Access Facility, APVAX? The correct answer is option C. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 9 बिलियन अमेरिकी डॉलर की वैक्सीन पहल Asia Pacific Vaccine Access Facility APVAX की शुरुआत की है। और फ्रेंड्स इसके तहत जो एडीबी है ये सपोर्ट करने वाला है जो इसके डेवलपिंग कंट्रीज मेंबर्स हैं, ताकि वे जो कोरोना की वैक्सीन है उसको प्रोक्योर कर सकें और डिलीवर कर सकें। साथ ही अगर इन सभी बैंक्स के हेडक्वार्टर्स देखें तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर्स है वॉशिंगटन डीसी में, न्यू डेवलपमेंट बैंक जिसे ब्रिक्स बैंक कहा जाता था इसका हेडक्वार्टर्स है शंघाई में, एशियन डेवलपमेंट बैंक इसका हेडक्वार्टर्स है मनीला इन फिलीपींस और Asian Infrastructure and Investment Bank इसका हेडक्वार्टर्स है बीजिंग में।
साथ ही फ्रेंड्स अगर हम एशियन डेवलपमेंट बैंक से जुड़े हुए Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स इसने हाल ही में बेंगलुरु पावर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए 190 मिलियन यूएस डॉलर का लोन अप्रूव किया है। साथ ही फ्रेंड्स राजस्थान के सेकेंडरी टाउन्स को डेवलप करने के लिए इसने 300 मिलियन यूएस डॉलर का लोन भी अप्रूव किया है। साथ ही इसने कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए भारत को यूएसडी 1.5 मिलियन, 1.5 बिलियन लोन का, अ, लोन को अप्रूव किया है। साथ ही इसने फ्रेंड्स वेस्ट बंगाल में, अ, जो वहाँ की रिसोर्स प्लानिंग है उसको इम्प्रूव करने के लिए 50 मिलियन यूएस डॉलर लोन का अप्रूव किया है। Which state launched Mera Covid Kendra app to locate free COVID nineteen test centres? The correct answer is option D. निःशुल्क कोविड नाइन्टीन परीक्षण केंद्रों का पता लगाने के लिए उत्तर प्रदेश राज्य ने मेरा कोविड केंद्र ऐप लॉन्च किया है। सो फ्रेंड्स 5 किलोमीटर तक के दायरे में फ्री कोविड टेस्ट सेंटर्स की लोकेशन इस ऐप के थ्रू मालूम चल पाएगी। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं यहाँ की आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश के भी गवर्नर हैं, और यहाँ की कैपिटल है लखनऊ। साथ ही फ्रेंड्स अगर उत्तर प्रदेश से जुड़े हाल ही के Current Affairs की बात करें तो उत्तर प्रदेश की कीथम लेक, जिसे कि सूर सरोवर भी बोलते हैं, ये आगरा के पास है, इसको रामसाइट, रामसर साइट का दर्जा दिया गया है। साथ ही फ्रेंड्स अगर डोमेस्टिक टूरिस्ट की पहली पसंद का बताया जाए तो उत्तर प्रदेश इसमें सबसे नंबर पर रहा है 2019 में, top destination for domestic tourist. साथ ही फ्रेंड्स योगी आदित्यनाथ जी ने अनाउंस किया है कि नोएडा में इंडिया की बिगेस्ट फिल्म सिटी बनेगी। साथ ही उत्तर प्रदेश ने चाइल्ड लेबर प्रोहिबिशन डे के दिन बाल श्रमिक विद्या योजना इसको लॉन्च किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में हर घर जल योजना इसको लॉन्च किया है। साथ ही फ्रेंड्स यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने यू राइस पोर्टल इसको भी लॉन्च किया है। यू राइस का मतलब है unified reimagined innovation for students empowerment. साथ ही उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने गंगा एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट इसको भी अप्रूव किया है और इसकी कुल लागत आएगी 36,402 करोड़ रुपीस। ये इलाहाबाद से लेकर हरिद्वार तक एक्सटेंड होगा। Who among the following has been appointed as the chairperson of the Delhi and District Cricket Association Cricket Advisory Committee? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स अतुल वासन जो कि पूर्व इंडियन क्रिकेटर रह चुके हैं, इन्हें दिल्ली और डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन क्रिकेट सलाहकार समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। साथ ही फ्रेंड्स हाल ही में जो ये Delhi and district cricket association है इसके प्रेसिडेंट बनाए गए हैं रोहन जेटली, जो कि लेट अरुण जेटली जी के सन हैं। Who topped the Fortune Business Person of the Year 2020 list?
The correct answer is option B. तो Fortune business person of the year 2020 की सूची में टॉप पर रहे हैं एलन मस्क। और फ्रेंड्स अगर हम एलन मस्क की बात करें तो स्पेस एक्स, टेस्ला, न्यूरालिंक इस तरह की कंपनीज इन्होंने स्थापित की हैं, ये इनके सीईओ हैं। और इसमें फ्रेंड्स अगर बात करें तो एडोब के सीईओ शांतनु नारायण ये आठवें नंबर पर रहे हैं और मास्टर कार्ड के सीईओ अजय बंगा ये नौवें नंबर पर रहे हैं। साथ ही फ्रेंड्स हाल ही की अगर बात करें तो Fortune's top 100 global companies इसमें रिलायंस ने जो है छियानवे रैंक हासिल की है, नाइन्टी सिक्स रैंक। साथ ही फ्रेंड्स अगर हम कोटक वेल्थ हुरुन लिस्ट की बात करें तो रोशनी नादर मल्होत्रा जो कि चेयरपर्सन है एचसीएल टेक्नोलॉजीज़ की, ये इंडिया की रिचेस्ट वुमेन बताई गई हैं। साथ ही फ्रेंड्स निर्मला सीतारमन जो कि भारत की फाइनेंस मिनिस्टर हैं, तो फोर्ब्स ने एक लिस्ट जारी की है 100 मोस्ट पावरफुल वीमेन की, तो इसमें ये इकतालीसवें नंबर पर हैं। साथ ही दो और इंडियन वीमेन इसमें शामिल हैं, किरण मजूम मजूमदार शाह और रोशनी नादर मल्होत्रा। और इस लिस्ट को टॉप किया है एंजेला मार्केल ने जो कि जर्मनी की चांसलर हैं। Which country will supply Smash fire control system to the Indian Navy? The correct answer is option B. तो फ्रेंड्स इजराइल भारतीय नौसेना को स्मैश फायर कंट्रोल सिस्टम उपलब्ध कराएगा। इजराइल की अगर बात करें तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू, कैपिटल है जेरूसलम और करेंसी है इजरायली शेकेल। फ्रेंड्स जो ये आप फ्लैग देख रहे हैं ये इजराइल का फ्लैग है और जो बीच में आप आकृति देख रहे हैं इसे बोलते हैं हेक्साग्राम और इसको बोलते हैं, वैसे इसका जो नाम दिया गया है यहाँ पर फ्लैग में स्टार ऑफ डेविड। साथ ही फ्रेंड्स यहाँ पर तीन लोकेशन देखने वाली हैं, ये एग्जाम में पूछी भी जाती हैं। तो सबसे पहले आप देखिए गाजा, तो जो ये गाजा स्ट्रिप है ये मेडिटेरेनियन सी के ईस्टर्न कोस्ट पर है और यहाँ पर जो रूल जो जिसका यहाँ पर रूलिंग है वो है हमास ग्रुप यहाँ पर रूल करता है। तो हमास को कई कंट्रीज़ तो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन बताते हैं, जबकि कुछ कंट्रीज़ इसको टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन नहीं मानते हैं। साथ ही फ्रेंड्स दूसरी लोकेशन है यहाँ पर वेस्ट बैंक। तो ये वेस्ट बैंक इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर जो आप जॉर्डन रिवर है यहाँ पर, तो उसके वेस्ट साइड में है ये वेस्ट बैंक और यहाँ पर ज़्यादातर हिस्सा इसराइल के कंट्रोल में है और कुछ हिस्सा पैलेस्टीन के कंट्रोल में है। फिर सबसे ऊपर आप देखिए गोलन हाइट्स, जो कि सीरिया का पहले इस पर आधिपत्य हुआ करता था, लेकिन अब इजराइल का यहाँ पर कब्जा है। Which country has successfully activated its nuclear powered artificial sun? The correct answer is option A. चीन देश ने अपने परमाणु संचालित कृत्रिम सूर्य को सफलतापूर्वक सक्रिय किया है।
फ्रेंड्स, इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य यह है कि जब सूर्य की रोशनी उपलब्ध ना हो तब भी सोलर एनर्जी बनाई सके, बनाई जा सके। तो ये तो सेकेंडरी उद्देश्य है। और इसमें शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र का उपयोग किया गया है। यह सूर्य की तुलना में फ्रेंड्स 10 गुना अधिक गर्म है। और सूरज पर आपको पता होगा कि परमाणु संलयन की प्रक्रिया होती है, उसी आधार पर यह रिएक्टर भी बनाया गया है। परमाणु संलयन मतलब जब दो लाइट न्यूक्लियस कंबाइन होकर एक हैवी न्यूक्लियस बनाते हैं तो उसे परमाणु संलयन बोलते हैं, यानी न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्टर। और फ्रेंड्स, इसका जो नाम है वो है H L two M tokamak reactor. The Patient Assassin, a true tale of massacre, revenge and the Raj, which recently won the PEN Hessel Tiltman Prize for History 2020, is authored by whom? The correct answer is option B. तो friends, The Patient Assassin, a true tale of massacre, revenge and the Raj, तो इसको लिखा है अनीता आनंद जी ने और इस पुस्तक को मिला है पेन हेसेल टिल्टमैन पुरस्कार। Which bank has recently launched an overdraft facility for farmers? The correct answer is option D. Karnataka Vikas Grameen bank ने हाल ही में किसानों के लिए ओवरड्राफ्ट सुविधा की शुरुआत की है। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का मतलब होता है फ्रेंड, जब आपके बैंक अकाउंट में पैसे ना हो लेकिन तब भी आप बैंक से पैसे निकाल सकते हैं, तो उसके लिए एक लिमिट सेट की जाती है, तो उतने ही रुपए आप वहाँ से निकाल सकते हैं, तो इसको बोलते हैं overdraft facility. The central government has recently approved Universal Service Obligation Fund scheme for providing mobile coverage in which two states? The correct answer is option D. तो केंद्र सरकार ने आसाम और अरुणाचल प्रदेश इन दो राज्यों में मोबाइल कवरेज प्रदान करने के लिए सार्वभौमिक सेवा दायित्व निधि योजना को मंजूरी दी है। तो फ्रेंड्स, इसके तहत जो भी अनकवर्ड विलेजेस हैं जहां पर मोबाइल कवरेज नहीं है, तो 2374 ऐसे विलेजेस हैं इन दोनों राज्य में जहां पर मोबाइल कवरेज नहीं है, तो वहां पर मोबाइल कवरेज प्रोवाइड कराई जाएगी। Recently Lufthansa airline launched Calendar of Hope to help street children in India. Which country does this airline belong to? The correct answer is option D. तो फ्रेंड्स, हाल ही में लुफ्थांसा एयरलाइन ने भारत में स्ट्रीट चिल्ड्रन की मदद के लिए कैलेंडर ऑफ होप लॉन्च किया है। तो ये एयरलाइन जो है ये जर्मन एयरलाइन है, ये जर्मनी से संबंधित है। तो फ्रेंड्स, इसने जो है लुफ्थांसा ने इम्पैक्ट गुरु जो, जो कि एक हार्वर्ड इंक्यूबेटेड स्टार्टअप है, इसके साथ पार्टनरशिप की है और इसके तहत जो भी फंड यहाँ पर आएगा तो उसको आसरा ट्रस्ट, जो कि फ्रेंड्स देहरादून में स्ट्रीट चिल्ड्रंस को सपोर्ट करता है ये। और एक दिल्ली बेस्ड है सनशाइन चिल्ड्रन एजुकेशन सोसाइटी, जो कि स्लम चिल्ड्रन को शेल्टर प्रोवाइड करता है, तो यहाँ पर ये कंट्रीब्यूशन दिया जाएगा। साथ ही फ्रेंड्स आप ये भी याद रखना, स्टार अलायंस ये कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो स्टार अलायंस जो है फ्रेंड्स ये एक ग्लोबल एयरलाइन अलायंस है, मतलब जितने भी एयरलाइंस हैं 26 ग्लोबल एयरलाइन का ये एक समूह है, यानी 26 जो भी अलग-अलग एयरलाइन है उन्होंने, उन्होंने मिलकर एक समूह बनाया हुआ है, उसको बोलते हैं स्टार अलायंस, और इसका हेडक्वार्टर्स है जर्मनी में। Who won the Dada Saheb Phalke Icon Award 2020? The correct answer is option C. तो दादा साहेब फाल्के आइकन अवार्ड 2020 ये जीता है फ्रेंड्स अनंक्षा विश्वास ने, जो कि मिर्जापुर जैसी जो सीरीज है इनमें भी काम कर चुकी हैं। Which bank has launched the Atmanirbhar Women Scheme? The correct answer is option D. तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने आत्मनिर्भर महिला योजना की शुरुआत की है और फ्रेंड्स इस पर ये जो है महिलाओं को 0.50% कंसेशन पर लोन प्रोवाइड कराएगा। Which country will host the World Economic Forum 2021? The correct answer is option C. तो फ्रेंड्स विश्व आर्थिक मंच 2021 इसकी मेजबानी सिंगापुर देश करेगा। फ्रेंड्स वैसे ये जो हर साल होती है ये स्विट्ज़रलैंड के दावोस में होती है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की जो एनुअल मीटिंग होती है, लेकिन क्योंकि स्विट्ज़रलैंड में भी कोरोना केसेस काफ़ी बढ़ रहे हैं तो इस वजह से इसको सिंगापुर में शिफ्ट कर दिया गया है, क्योंकि सिंगापुर में इतने केसेस नहीं हैं। और जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है इसका हेडक्वार्टर्स है स्विट्ज़रलैंड के कोलोगनी में। साथ ही फ्रेंड्स अगर बात करें वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की तो ये ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट भी लॉन्च करता है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट भी इसके द्वारा जारी की जाती है, सोशल मोबिलिटी इंडेक्स भी यही जारी करता है, Travel and tourism competitiveness report ये भी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा जारी किया जाता है। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। और अगर आप आरआरबी एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, उसका पेपर आपका होना है, तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन जरूर दबा लें, क्योंकि पूरा का पूरा सिलेबस जनरल अवेयरनेस का आपको हमारे चैनल पर प्रोवाइड कराया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, Like करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.